चाहे तुहानू किन्नावी पुराणा यूरिक ऐसिड होवे, जां किन्नावी पुराणा क्लेस्ट्रोल होवे, बलाड प्रेशर वाद्धा होवे, चाहे किन्नावी जादा क्लेस्ट्रोल स्रीर दिया नसावीच जाम गया होवे, देल दी किसे वी तरांदी समस्या होवे, ता आज असी तो हान्यू एक क्रेलू नुसका दसांगे। एस नुसके नार एस मस्यामा बिल्कुल ठीक हो जान गिया। कलेस्ट्रोल नू अते यूरिक ऐसिड नू असी बहुत सारे तरीके नार ठीक कर सागदे हा। पर आज असी तो हान्यू जो नुसका दसांगे। ओ बहुत ही जादा असरदार नुसका है। कलेस्ट्रोल अते यूरिक ऐसिड तो इलावा। जे तो हाड़ा ब्लड प्रेशर वाददा है तो हाड़े चेरे ते बहुत जादा पिंपल्स अते दाग ता बेहन। हाज में दी कोई भी समस्या है, हड्डियां दी कोई भी समस्या है, जां फिर नकसीर दी समस्या है। ता ए सब समस्या में भी इस नुसके ना पिल्कुल ठीक हो जान गिया। चलो होन तो हाँ नुदास्ते हाँ ए नुसका बनोना किस्तरा है अते लेना किस्तरा है एस तो पहला जे तुसी साथा Facebook अते YouTube चैनल सहत पंजाब हेल्थ सब्सक्राइब नहीं किता ता कर लो एस नुसके लिए सब तो पहली चीज लवांगे सफेद पेठा सफेद पेठा साथे स्रीर लिए बहुत ज्यादा फाइदे मंद हुन्दा है जे इसनों लगातार 14 देन खादा जावे ता इसना यूरिक एसिड नार्मल हो जान्दा है अते बुरा क्लेस्ट्रोल भी ठीक हो जा अते नसां वीचे जम्या होया क्लेस्ट्रोल बहुत जल्द बाहर निकल जान्दा है चलो होन तो हान उदास देहां ए बनावना किस्तर है अते लेना कदो है साबतो पहला एस पेठे नू छोटे छोटे टुकड़ें वीचे काट लो अते थोड़ा जिहा पाणी मिला के ग्रा अते जल्दी खांक जुखाम दी समस्या हो जान्दी है ता इस जूस वीचे दो चुटकी अजवाइन पाउडर अते दो चुटकी काली मिर्च पाउडर मिला के लेना है क्योंकि इस दी तसीर बहुत ज्यादा ठंडी होन दी है एन उसका बहुत ही ज्यादा एफेक्टिव है इसनू लगा तार 14 दिन लेके देखो तुसी देखोगे तो हाड़ा यूरिक एसिड अते कलेस्टरों बिल्कुल ठीक हो जावेगा जे तो हाड़ा बलड प्रेशर वादा है तो ओ भी नॉर्मल हो जावेगा हड़ियां दी हर तरह दी समस्या ठीक हो जावेगी चैरे दे दा गर्मी दे सब रोग ठीक हो जानती हैं दोस्तो एसी कलेस्टरोल अते यूरिक एसरली असरदार क्रेलू नुसका अमीद है ए नुसका तो हाड़िली फाइदे मंद हो वीगा वीडियो देखनली ता नवाद